हेलो फ्रेंड्स, जब भी बालों में प्रॉब्लम आती है, हेयर फॉल होता है या फिर प्री मैच्योर ग्रेइंग होती है या फिर हमारे बाल गुच्छे गुच्छे से निकलने लग जाते हैं, बहुत ज़्यादा झड़ने लग जाते हैं, तो हम लोग बहुत जल्दी ही परेशान हो जाते हैं और बालों में केमिकल वाली चीज़ें, केमिकल ट्रीटमेंट और केमिकल प्रोडक्ट्स लाकर अपने बालों को और भी ख़राब करने लग जाते हैं। जबकि नेचर ने हमें बहुत सी ऐसी चीज़ें दी हैं जो हमारी समस्याओं का समाधान कर सकती हैं। तो आज मैं आपको बिल्कुल नेचुरल इंग्रेडिएंट्स और नेचुरल चीज़ों से जो आसानी से हमारे आसपास ही मिल जाती हैं, उनसे अपने बालों के केयर के लिए और बालों की समस्याओं को दूर करने के लिए कुछ तरीके बताऊंगी, जिसको आप अपने बालों पर इस्तेमाल करके बालों की सभी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। इससे हमारे बालों में ग्रेइंग की जो प्रॉब्लम होती है या फिर जैसे पैचेस में बाल झड़ने लग जाते हैं या फिर डलनेस आ जाती है, ड्राइनेस आ जाती है,
डैंड्रफ की प्रॉब्लम आ जाती है और।
बच्चों में भी बाल झड़ना या प्रीमेच्योर की ग्रेइंग की प्रॉब्लम आ जाती है, तो इसे आप आठ साल से ऊपर के बच्चों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हार्मफुल नहीं है, लेकिन इसके लिए आपको पैच टेस्ट भी करना ज़रूरी है क्योंकि ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं और कभी-कभी किसी को एलर्जिक हो सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंस्टाग्राम और फेसबुक से देख रहे हो तो प्लीज़ फॉलो कीजिए और साथ ही यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा और आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, जिससे मुझे पता लगे आप किस कंट्री या किस सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैंने एक बोल में पानी ले लिया है, साफ़ पानी लिया है और इसमें मैं अब कुछ पत्तों को ऐड करूंगी जो नेचुरली हमारे बालों की समस्याओं को दूर करने में हेल्पफुल है। सबसे पहले मैंने गुड़हल की लीव्स ली हैं, गुड़हल यानी हिबिस्कस की लीव्स। हिबिस्कस के फ्लावर्स हों तो आपके, आप इनको भी डाल सकते हैं। मेरे पास अभी हिबिस्कस के फ्लावर्स नहीं थे, यानी गुड़हल के फ्लावर्स नहीं थे, तो मैंने इसकी लीव्स ली हैं। ये बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में, बालों को सफ़ेद होने से बचाने में, साथ ही गंजेपन को रोकने में हेल्प करते हैं। उसके बाद मैंने इसमें एक मुट्ठी के करीब करी पत्ते ले लिए हैं। मैंने इसमें कुछ डंठल लिए हैं करी पत्ते के, तो उनको भी मैंने इसमें डाल दिया है। ये पानी में डालने का एम है इनको अच्छे से साफ़ करना। उसके बाद नेक्स्ट मैंने करी लीव्स भी ऐड कर दी हैं, वो भी मैंने तीन चार डंठल ले लिए थे, उनको भी मैंने अच्छे से साफ़ करने के लिए डाल दिया है। इसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट जो कि बारिश के मौसम में ही मिलता है हमें, वो है bhringraj. ये bhringraj की लीव्स हैं, ये आसानी से आपको बारिश के मौसम में आसपास ही मिल जाती हैं और ये हमारे बालों के लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं। ये इस समय बारिश में बहुत गंदे पत्ते होते हैं, इसलिए इसको बहुत अच्छे से साफ़ करना ज़रूरी है। इनको अभी हम इस पानी में नहीं डालेंगे और इसकी सारी लीव्स को अच्छे से पहले साफ़ कर लेंगे। इसको कहीं कोई ख़राब पत्ते हों वो सब हटा दीजिए और बिल्कुल साफ़ साफ़ पत्ते लेने हैं। देखिए इसमें वाइट कलर के छोटे छोटे फ्लावर्स हैं और इसी की पहचान है कि ये भृंगराज है। और भृंगराज या इसको कुछ लोग घमरा भी कहते हैं। ये बारिश के मौसम में ही उगता है और ये थोड़ा जहाँ पानी रुक जाता है वहीं पर ये उग जाता है। तो ये आसानी से बारिश के मौसम में आपको सड़क के किनारे कहीं भी उगा हुआ मिल जाएगा, बस इसकी पहचान होनी ज़रूरी है। इसके साफ साफ पत्ते निकाल लेंगे। कुछ पत्तों में कीड़ा भी लगा हुआ था, यानी कि कुछ पत्ते खाए हुए थे, जैसे कीड़ा खा जाता है, तो उसको मैंने हटाकर अलग कर लिया है। इसको पहले पानी में जो अलग से नहीं डाला मैंने, इसको अच्छे से बहुत तीन चार पानी से मैंने वॉश कर लिया और उसके बाद एक कटोरी में डालकर थोड़ी देर रख दिया। फिर फिर मैंने इसको उस और लीव्स के साथ मिक्स किया है। इसका बहुत अच्छा हमारे बालों के लिए इस्तेमाल है और इससे बहुत से ऑयल्स बनाए जाते हैं और बालों की ग्रोथ के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसका पाउडर भी इस्तेमाल किया जाता है जो मार्केट में आसानी से मिलता है। मैंने इसमें फ्रेश लीव्स का इस्तेमाल किया है क्योंकि इस समय ये आसानी से मिल जाती हैं। अब इसको पानी में डाल दिया मैंने, जिससे कि सभी पत्तियां अच्छे से साफ़ हो जाएं। और नेक्स्ट एक बोल में मैंने एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच मेथी दाना और एक बड़ा चम्मच कलौंजी का ले लिया है और 10-12 लौंग भी ऐड कर दिए हैं, लौंग यानी क्लोव्स। ये सभी चीज़ें हमारे बालों के लिए एंटीऑक्सीडेंट्स देती हैं, विटामिन्स देती हैं और बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में, बालों को सिल्की शाइन बनाने के लिए बहुत हेल्पफुल है। अब सारी पत्तियां जब साफ़ हो गई तो मैंने इसमें तोड़कर एक क्लीन बोल में ऐड कर दिया है। सभी पत्तियों को डर्ट फ्री होना चाहिए, बिल्कुल साफ़ होना चाहिए ताकि वे हमारे बालों को धूल मिट्टी से कोई नुकसान ना हो। और ये बिल्कुल साफ़ पत्तियां मैंने बोल में निकाल ली हैं। पूरा प्रोसेस देखने के लिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें। अब एक बर्तन में डेढ़ ग्लास पानी डाल दिया है मैंने, बिल्कुल फिल्टर वाटर लेना है। अब सभी चीज़ें इस पानी में मैंने ऐड कर दी हैं और इसको गर्म होने के लिए रख दिया है। जब ये पानी अच्छे से बॉयल हो जाएगा तब हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि पूरा प्रोसेस जानने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना ज़रूरी है।
पानी को गर्म होने रख दिया है। उसके बाद मैंने एलोवेरा की लीफ को छोटा-छोटा काट कर इसमें ऐड कर दिया है। एलोवेरा से बालों में शाइन आती है, बालों की ग्रोथ बढ़ती है और बालों पर एक सनस्क्रीन का काम करता है एलोवेरा। और एलोवेरा से डेंड्रफ की प्रॉब्लम भी सॉल्व होती है। अब इस पानी को अच्छे से बॉयल होने देंगे जब तक ये आधा ना हो जाए। अब ये पानी काफ़ी कम हो गया है। अब इसको हम ठंडा करके छान लेंगे। अभी ये पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ, लेकिन मैंने वीडियो को कंप्लीट करना था इसलिए मैंने इसको जल्दी ही छान लिया है। आप अच्छे से ठंडा करके तब इसको किसी छन्नी से छान लीजिए। ये ग्रीन कलर का पानी बनकर रेडी हो गया है। अब इस पानी में इतने गुण हैं कि ये आपकी बालों की सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। अब हम इस पानी को कैसे इस्तेमाल करेंगे इसको जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि इसको मैंने तीन प्रोसेस में इस्तेमाल किया है। ये पानी ठंडा हो जाएगा तब हम इसका नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। जब ये पानी पूरा ठंडा हो जाएगा तो एक क्लीन बॉल, बॉल ले लेंगे और इसमें हम कुछ क्वांटिटी यानी आधा कप के करीब ये पानी डाल देंगे। अब इस पानी में अपना कोई भी जो रेगुलर शैम्पू है, जो भी आप लगाते हो, इसमें मिक्स कर देंगे। यानी कि शैम्पू को डाइल्यूट करने के लिए हम इस पानी का इस्तेमाल करेंगे, जो कि हमारे बालों में नेचुरल शैम्पू का काम करेगा और हमारे बालों को हेल्दी बनाने में हेल्प करेगा। और इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है और उसके बाद अपने बालों में इसको शैम्पू जब भी, भी करेंगे इसी से शैम्पू करना है। आप चाहें तो अगर आ, अगर आपने इस प्रोसेस को शैम्पू के लिए इस्तेमाल करना है तो एक बॉटल में डालकर रेफ्रिजरेटर में इसको ऐसे ही रख दें और जब भी शैम्पू करें तो इसमें मिक्स करके आप शैम्पू को अप्लाई करें। इसके बाद हम इस पानी को स्प्रे बॉटल में भी डालकर बालों की रूट्स में अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं और इसे वीक में तीन बार और यदि चाहें तो डेली भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं अपने बालों में रात को सोने से पहले। अगर आप ऑयल नहीं लगाना चाहते हैं तो भी ये हमारे बालों की केयर करने के लिए पूरी तरह से इफ़ेक्टिव है। आप इसे रात को सोने से पहले अपने बालों में अच्छे से जड़ों में स्प्रे कर लें और इसको ऐसे ही छोड़ दें और मॉर्निंग में आप शैम्पू कर लें। इसको आप शैम्पू करने के बाद भी अप्लाई कर सकते हैं और इसको लगाने के बाद आपको शैम्पू करने की अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो, तो प्लेन वाटर से भी वॉश कर सकते हैं।
अब नेक्स्ट जो पानी बचा है तो उसको हम लोग हिना मेहंदी का पैक बनाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने दो चम्मच हिना मेहंदी ली है और दो चम्मच ही मैंने इसमें आंवला पाउडर डाल दिया है। आप चाहें तो इसमें कॉफ़ी पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने सिर्फ आंवला और मेहंदी का इस्तेमाल किया है। अब इस पैक को बनाने के लिए ये जो पावरफुल पानी है जो अभी हमने जड़ी बूटियों से तैयार किया है, उससे इस पैक को बना लेंगे और इसको दो घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। और जब इसका कलर चेंज हो जाएगा मेहंदी का, तो आप इसे पूरे बालों में अच्छे से पार्टीशन करते हुए पूरे बालों में अच्छे से अप्लाई कर लें और उसके बाद शावर कैप लगा लें और एक दो घंटे के लिए लगे रहने दें और उसके बाद प्लेन वाटर से वॉश कर दें। उस दिन शैम्पू ना करें। ये हिना पैक आपके बालों को कलर करने के लिए, प्रीमैच्योर ग्रेइंग को रोकने के लिए और नए बालों को उगाने के लिए हेल्प करेगा। ये पानी इतना असरदार है कि अगर आप इसको रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे, बाल काले होने लगेंगे और बालों की ग्रोथ बढ़ जाएगी, बालों से डैंड्रफ और डलनेस ख़त्म हो जाएगी, बाल सिल्की शाइनी स्मूथ हो जाएंगे। तो इस पानी को रेगुलरली आप इस तरीके से इस्तेमाल करके शैम्पू और ये टोनर, टॉनिक, आप इसे जो भी कह सकते हैं, या स्प्रे को और साथ ही मेहंदी को बनाने के लिए या किसी भी पैक को बनाने के लिए
इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
करें।
Thank you.